जय हिंद दोस्तों, ALL INDIAN JOBS में आपका स्वागत है। तो आज हम बात करने वाले हैं बिहार पुलिस। बिहार पुलिस के जो फॉरेस्ट गार्ड के भर्ती आई है 720 पदों के लिए, इसी के बारे में हम बात करने वाले हैं। तो फ्रेंड, बिना देरी किए चलेंगे वीडियो की ओर। उससे पहले बता दूं, अगर आप इस फॉर्म को फिल करना चाहते हैं तो आपको इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना चाहिए, इसलिए कि इसकी हर छोटी बड़ी खबर आप तक हम सबसे पहले प्रोवाइड करेंगे। तो फ्रेंड, बिना देरी किए चलते हैं इसकी डिटेल्स की ओर। अगर कोई भी डाउट हो तो प्लीज़ कमेंट करके बताएं, मैं आपको डाउट को ज़रूर से ज़रूर क्लियर करूंगा। तो चलिए फ्रेंड, बिना देरी किए चलते हैं वीडियो की ओर। यहाँ एक और बात मैं क्लियर कर दूँ, बी एस ई बी जो आपको बिहार के साइट होते हैं, जहाँ बिहार पुलिस के साइट, ये B S E B Bihar 2720 के फॉरेस्ट गार्ड रिक्वायरमेंट 2020 के फॉरेस्ट गार्ड अप्लाई ऑनलाइन के डिटेल्स या आप सर्च करेंगे तो ये वीडियो आप तक पहुंच जाएगी। इससे हर छोटी बड़ी खबर आप तक सबसे पहले आप तक हम पहुंचा सकते हैं। तो फ्रेंड, जैसे कि डिस्प्ले पर आपको दिख रहे होंगे Bihar police forest guard recruitment 2020, तो ये आपको मैं बता दूं जो अपडेट निकल के आया है, ये अपडेट आपको लास्ट अपडेट 6/6/2020 यानी 6 तारीख को ये अपडेट हुआ है, कि आपको ये नोटिस जो जारी हुआ है इसी के बारे में हम अब बात करने वाले हैं। ये टोटल पोस्टों की संख्या 720 है। आइए हम इसको जो पेपर्स की कटिंग निकले हैं उसके बारे में हम थोड़ा देख लेते हैं। तो यहाँ आपको डिस्प्ले पर दिख रहा होगा कि आपको वनरक्षी और वनपालों की 700 पदों के लिए भर्ती। तो हम बात करेंगे वह इसी के बारे में। जो आपको पेपर की कटिंग से मैं बता दूं, ये आपको दिख रहा होगा हिंदुस्तान की पेपर की कटिंग है। ये पटना के पृष्ठों में आपको निकली हुई थी, जहाँ से मैं आपको ये पेपर की कटिंग आपको अवेलेबल करा कर मैं दिखला रहा हूँ। बिहार के वन क्षेत्रों से पर्यावरण के अंतर्गत ये जलवायु के अंतर्गत ये वन विभाग की भर्ती निकलती है। इसमें आपको 720 पदों के लिए भर्ती निकलने वाली है। इसकी अपडेट तो अभी नहीं हुई कि ये कब से आपके फॉर्म को फिल किए जाएंगे, लेकिन ये अप्लाई जल्द से जल्द शुरू की जाएगी। जैसे ही कोरोना वायरस के कुछ प्रक्रियाओं को कम की जाएगी, जैसे आपको बिहार पुलिस का रिजल्ट आ जाएगा, उसी दौरान आपको ये भी आपको ये इसका भी फॉर्म भर जाएगा। लेकिन आपको यहाँ दिख रहा होगा पूरे 720 फॉरेस्ट गार्डों की भर्ती। यहाँ आपको एक और इस भर्ती के बाद विभाग के पास पाँच एक हज़ार पाँच सौ पैंसठ नए होम नए गार्डों की वनपाल में होगी जारी। फिर इसके बाद जो होगी भर्ती, फिर आपको 1565 पदों की भर्ती फिर होगी। तो चलिए फ्रेंड, इसके डाउट को और हम क्लियर करते हैं। इससे और कोई छोटी बड़ी खबर आपको चाहिए तो मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक डाल दूंगा, आप वहां से देख सकते हैं। तो बिना देरी किए चलते हैं इसके डिटेल्स की ओर। अगर आपको कोई भी डाउट है तो कमेंट करके लिख जरूर सकते।
तो फ्रेंड, हमने पेपर की कटिंग्स को तो देख लिए, अब हम बात करते हैं इसके आगे प्रोसेस की ओर। जो भर्ती जो आपको निकल के आई है, तो फ्रेंड मैं बता दूं आपको, मैं ये इंग्लिश में कर दे, इंग्लिश में है, हम हिंदी में भी कन्वर्ट कर दे, इसलिए कि ज़्यादा अधिकांश दोस्तों को हिंदी अच्छी तरह से परसुएड हो सकती है। तो आपको यहाँ अब दिख रहा होगा हिंदी में, मैं बता दूँ आपको वन रक्षक के लिए आपको चार सौ चौरासी पदों है और वन पाल के लिए आपको दो सौ छत्तीस पद हैं। तो दोनों मिलाकर आपको सात सौ बीस पदों के लिए आपको भर्ती होगी, ठीक है। अब हम बात करते हैं इसके वायु एज सीमा। एज सीमा जो रखी गई है आपको एक एक दो हज़ार बीस के अंतर्गत रखी गई है। आपको अठारह से तेईस वर्ष के बीच आपकी होनी चाहिए। पुरुष सामान्य वर्ष के लिए पुरुष और महिला दोनों में आपको अठारह से तेईस वर्ष के बीच होनी चाहिए। उसके बाद हम बात करते हैं ओबीसी और कैंडिडेटों के लिए, पुरुष और महिलाओं के लिए आपको अठारह से पैंतीस वर्ष की होना चाहिए और एससी एसटी कैंडिडेटों को आपको अठारह से अट्ठाईस वर्षों के बीच की होनी चाहिए एज। इसके जो भर्ती के दो फाइनल नोटिफिकेशन निकल के आएंगे उसमें आपको पूरी डेट के साथ आपको आएगी कि इस डेट और इस डेट के बीच में आपको डेट रहना चाहिए। अब शैक्षणिक योग्यता के बारे में बात करते हैं और शैक्षणिक योग्यता जो हमको निकल के आई है आपको ट्वेल्थ पास, इंटर पास अगर आप हैं किसी भी राज्य के मान्यता बोर्ड से तो आप इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। अगर आप किसी भी राज्य से बिलोंग करते हैं तो आप इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। जो आवेदन शुल्क लगेंगे आपको, देखिए यहाँ, लेकिन एक चीज़ डाउट हमसे हो चुका है, यहाँ जो ओबीसी और एससी एसटी के जनरल के कैंडिडेट चार सौ पचास आपको पेमेंट लाएंगे, चार सौ पचास रुपया, और एससी एसटी कैंडिडेटों को आपको लाएंगे एक सौ बारह रुपया मात्र। यहाँ चार सौ पचास होगा, मिस्टेक से यहाँ छूट गया है, ठीक है, चार सौ पचास रुपया होने वाले हैं। एससी एसटी कैंडिडेट के लिए आपको एक सौ बारह रुपये हैं। भुगतान को ये ऑनलाइन आपको जमा करना है। आवेदन कैसे करें इसके लिए आपको साइट, इसके लिए आपको साइट पर फिर से आपको एक नोटिफिकेशन जारी होगा, जहाँ से आप ये ओपन करके आप साइट को देख सकते हैं। तो जय तो फ्रेंड अभी तक लिए मैं जो आपको अपडेट दिया यही अपडेट है। जैसे इसका कुछ नया अपडेट आता है मैं आपको जल्द से जल्द प्रोवाइड कराऊंगा। जब तक के लिए जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम, आपका दिन शुभ हो। और इससे कोई भी जॉब की रिलेटेड वीडियो आपको चाहिए तो प्लीज़ कमेंट करके बताएं, मैं आपको जल्द से जल्द प्रोवाइड कराऊंगा। जब तक के लिए जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम, आपका दिन शुभ हो।